हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? iPhone 16 और iPhone 16 Pro और Pro Max का बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ निकल गया है मर्गरमन की तरफ से। तो आइए इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ क्या नया अपग्रेड होने वाला है और क्या-क्या देखने मिल सकता है 2024 के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। और चैनल के ऊपर नए हैं, वीडियो अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, इसी तरह का कंटेंट आप लोगों को देखने मिल जाएगा। सबसे पहले जो iPhone 16 है, 16 के अंदर क्या-क्या नया अपग्रेड आपको देखने मिलेगा। डायनामिक आइलैंड तो आ गया, टाइप सी आ गया, इसके बाद और क्या अपग्रेड हो सकता है। तो सबसे पहला जो iPhone 16 की नॉन प्रो मॉडल के अंदर अपग्रेड आपको देखने मिल सकता है वो है अपना म्यूट बटन। इस म्यूट बटन को एप्पल रिप्लेस करके एक्शन बटन, और एक्शन बटन जो है वो हैप्टिक वाला आने वाला है। जैसे आईफोन 7 8 के अंदर टच हैप्टिक आता था, तो उसी तरह का जो है हैप्टिक टच वाला बटन आपको iPhone 16 की नॉन प्रो मॉडल में देखने मिल सकता है। और ये सिर्फ नॉन प्रो मॉडल नहीं, आपको प्रो मॉडल के अंदर भी देखने मिल सकता है हैप्टिक वाला। और इसके बाद जो हमारे को और एक न्यूज़ सुनने मिल रहा था, जो iPhone 16 के लाइनअप के अंदर डिस्प्ले बड़ा होने वाला है, तो बिल्कुल होने वाला है, लेकिन नॉन प्रो मॉडल के अंदर नहीं, प्रो मॉडल के अंदर होने वाला है। नॉन प्रो मॉडल के अंदर 6.1 इंच और 6.7 इंच बिल्कुल आपको सेम देखने मिलेगा, लेकिन प्रो मॉडल के अंदर इंक्रीज होने वाला है। और इसके बाद जो अपग्रेड होने वाला है iPhone 16 की नॉन प्रो मॉडल के अंदर, वो है कैमरा सेटअप के अंदर। अब ये आईफोन 13, 14, 15 के अंदर आपको जो है कैमरा सेटअप कुछ इस तरह का देखने मिलता है, लेकिन जो 16 का नॉन प्रो मॉडल है उसके अंदर जो है वर्टिकल कैमरा देखने मिल सकता है। वर्टिकल कैमरा देने का जो रीज़न है इस जगह पे हो सकता है जो एप्पल विजन प्रो जो आने वाला है, तो एप्पल विजन प्रो की वजह से जो स्पेशल वीडियो को देख सके थ्री डी की मदद से, तो इसके लिए हो सकता है जो शायद डायगोनल के अंदर ये पॉसिबल नहीं है, इस जगह पे हो सकता है। लेकिन ये लीक और रूमर्स है, आगे फाइनल के लिए हमारे को तो वेट करना ही पड़ेगा। और इसके बाद जो कैमरा के अंदर इम्प्रूव आपको देखने मिल सकता है, अभी 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा आपको देखने मिल रहा है, तो इस जगह पे कुछ एप्पल इसके अंदर इम्प्रूव करें, लेकिन नॉन प्रो मॉडल के अंदर इतना ज़्यादा कुछ न्यूज़ आया नहीं, लेकिन प्रो मॉडल के अंदर काफ़ी वेरी गुड न्यूज़ निकल के आया है। और iPhone 16 की नॉन प्रो मॉडल के अंदर और एक अपग्रेड होने वाला है, वो है चिपसेट, क्योंकि एप्पल जो है एक साल पुराना चिपसेट नॉन प्रो मॉडल के अंदर ऐड कर रहे हैं, प्रो मॉडल के अंदर न्यू जनरेशन का चिपसेट। लेकिन इस जगह पे ऐसा नहीं, इस जगह पे जो चिपसेट है ए एटीन चिपसेट यूज करने वाला है। ए एटीन होगा iPhone 16 non pro model के अंदर, और ए एटीन जो प्रो होने वाला है वो 16 प्रो के अंदर। तो प्रो और नॉन प्रो जो है इस जगह पे यूज करने वाला है, क्योंकि प्रो डिवाइस है तो प्रो चिपसेट और नॉन प्रो डिवाइस है तो नॉन प्रो चिपसेट। तो ये था iPhone 16 की नॉन प्रो मॉडल के अंदर जो अपग्रेड। लेकिन 16 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर क्या-क्या अपग्रेड होने वाला है, सबसे पहले इसके अंदर डायनामिक आइलैंड है और इसके अंदर एक्शन बटन और टाइप सी भी आ गया। लेकिन इस जगह पे जो एक्शन बटन है, ये एक्शन बटन जो है हैप्टिक टच वाला आपको देखने मिल सकता है, जैसे आईफोन 7 8 के अंदर देखने मिलता था, तो इस तरह का हैप्टिक टच वाला देखने मिल सकता है। इसके बाद और एक जो अपग्रेड होने वाला है इस जगह पे एक बटन एप्पल ऐड करने वाला है, पावर बटन के साइड में नहीं तो उसके नीचे। जैसे हमें जब मोबाइल के अंदर जाके कैमरा टच करके कैमरा ओपन करते हैं तो इस जगह पे इस बटन को प्रेस करके जो है कैमरा को ओपन कर सकते हैं। तो एक बटन ऐड कर सकता है और एक फिजिकल भी हो सकता है और हैप्टिक वाला भी हो सकता है। तो अभी तक ये फाइनल हुआ नहीं। इसके बाद जो अपग्रेड होने वाला है iPhone 16 Pro और Pro Max के अंदर, डिस्प्ले के अंदर, डिस्प्ले के अंदर एप्पल जो टेक्नोलॉजी यूज़ करने वाला है माइक्रो लेंस, और ये माइक्रो लेंस की वजह से इसका जो ब्राइटनेस है काफ़ी पावरफुल होने वाला है और ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा आपको देखने मिल सकता है। और ये बिलियंस कलर्स की वजह से जो है ब्राइटनेस ज़्यादा होगा और इस जगह पे जो बैटरी है ये काफ़ी कम कंज्यूम करेगा, जिसकी वजह से बैटरी लाइफ आपको और ज़्यादा देखने मिल सकता है और बैटरी साइज भी इस जगह पे बढ़ने वाला है। और अभी तक जो एप्पल बैटरी के अंदर कूलिंग करने के लिए कॉपर यूज करता था, तो इस जगह पे जो है थर्मल सिस्टम यूज करने वाला है। थर्मल सिस्टम अगर एप्पल यूज करता है तो इस जगह पे जो है कूलिंग आपको देखने मिलेगा, ओवरहीट ज़्यादा नहीं होगा, ये काफ़ी मेंटेन करेगा डिवाइस की परफॉर्मेंस के ऊपर, बैटरी के अंदर ओवर हीट नहीं होगा और इस जगह पे बैटरी लाइफ हमारे को ज़्यादा देखने मिल सकता है। और इस जगह पे जो है बैटरी साइज भी बढ़ने वाला है, तो इस जगह पे जो बैटरी का शिकायत अभी भी रहता है तो इस जगह पे ना के बराबर हो जाएगा, क्योंकि इस जगह पे एक नया टेक्नोलॉजी लाने वाला है जो थर्मल सिस्टम, तो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो सकता है। और इस जगह पे और एक लीक निकल के आ रहे हैं जो आईफोन चार्जिंग से रिलेटिव, जो iPhone 16 Pro और 16 Pro Max के अंदर जो 40 वाट का आउटपुट चार्जिंग आपको देखने मिल जाएगा। इस जगह पे देखने मिल रहा है जो 27 वाट, इस जगह पे जो है 30 वाट आपको देखने मिल सकता है। लेकिन मैगसेफ जो है इसके साथ अपग्रेड हो सकता है जो 20 वाट सपोर्टेड, तो इस जगह पे एप्पल अभी दे रहे हैं 27, तो इस जगह पे बढ़ाता है तो 13 वाट एक्स्ट्रा बढ़ाता है, तो ये बढ़ने वाला है या नहीं तो इस जगह पे वेट करना पड़ेगा। हो सकता है iPhone 16 Pro और Pro Max के अंदर 30 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने मिले। और इसके बाद बात करते हैं कैमरा। कैमरा तो आपको थ्री सेटअप का ही कैमरा देखने मिलेगा जैसे आपको देखने मिल रहा है। और इसके बाद अगर कैमरा की बात करते हैं तो कैमरा के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव देखने मिल सकता है। 48 मेगापिक्सल का जो मेन कैमरा है ये अल्ट्रा वाइड लेंस देखने मिल जाएगा इस जगह पे, जिसकी वजह से पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी और आपको शार्पनेस देखने मिल सकता है। और iPhone 16 Pro और iPhone 16 Pro Max के अंदर जूमिंग का जो ऑप्शन बढ़ने वाला है तो बहुत ही दूर का चीज़ क्लोजअप में ला सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा iPhone 16 Pro और Pro Max के अंदर टेलीफोटो कैमरा। और इसका जो मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो wide angle, wide angle camera काफ़ी sharpness, video quality, photo quality आपको देखने मिल सकता है। और इसके बाद जो इसका डिस्प्ले साइज, डिस्प्ले साइज बढ़ने वाला है। डिस्प्ले साइज कितना बढ़ने वाला है और इस जगह पे iPhone 15 Pro और iPhone 16 Pro इस जगह पे अगर डिस्प्ले का कंपेयर करेंगे तो इस जगह पे आप देख सकते हैं थिकनेस वो आपको बिल्कुल सेम मिलेगा 8.25 mm। और इस जगह पे हाइट की बात करते हैं तो 149.6 mm iPhone 16 Pro और 15 Pro अभी आपको जो देखने मिल रहा है 146.6 mm। और इस जगह पे वेट की बात करें 15 Pro के अंदर 70.60 mm और इस जगह पे जो 16 प्रो होने वाला है 71.45 mm और डिस्प्ले का जो साइज है 6.3 इंच और 6.1 इंच, तो 6.3 इंच 16 प्रो के अंदर। और वेट की बात करें तो इस जगह पे वेट बढ़ने वाला है क्योंकि आईफोन 15 प्रो के अंदर जो वेट है 187 ग्राम्स और iPhone 16 Pro के अंदर 194 ग्राम्स। तो इस जगह पे जो है 7 ग्राम जो है वेट के अंदर बढ़ने वाला है। तो 7 ग्राम जो वेट के अंदर बढ़ने वाला है, इस जगह पे थोड़ा सा हाइट और थोड़ा सा जो है चौड़ाई की वजह से और इस जगह पे बैटरी यूज होने वाला है, तो जिसकी वजह से इसके अंदर वेट थोड़ा बढ़ने वाला है। और इसके बाद अगर आईफोन 15 Pro Max और iPhone 16 Pro Max का कंपेयर करेंगे तो इस जगह पे आप देख सकते हैं थिकनेस बिल्कुल सेम है 8.25 mm। और हाइट की बात करें iPhone 16 Pro Max के अंदर तो इस जगह पे 163.00 mm और इस जगह पे iPhone 15 Pro Max के अंदर 159.9 mm। तो इस जगह पे जो है 3 mm बढ़ने वाला है। और इस जगह पे वेथ की बात करें, जो चौड़ाई की बात, तो इस जगह पे जो है लगभग 1 mm से कम बढ़ने वाला है। तो 77.58 mm जो iPhone 16 Pro Max के अंदर और 15 Pro Max के अंदर 76.70 mm। तो इस जगह पे 1 mm से भी कम बढ़ने वाला है। और इस जगह पे जो डिस्प्ले साइज 6.7 इंच और इस जगह पे जो है 6.9 इंच बढ़ने वाला है डिस्प्ले। और वेट की बात करें तो वेट भी जो है बढ़ने वाला है। iPhone 16 Pro Max का जो वेट है 225 ग्राम्स और iPhone 15 Pro Max का जो वेट है 221 ग्राम्स। तो इस जगह पे जो है 4 ग्राम बढ़ने वाला है। तो 4 ग्राम जो बढ़ने वाला है सीधा सीधा डिस्प्ले साइज और इसका बैटरी की वजह से बढ़ने वाला है। तो 4 ग्राम कोई मायने नहीं रखता है, हाथ में लेके भी पता नहीं चलेगा। और इसके बाद जो अपग्रेड आपको देखने मिल सकता है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन X75 मॉडेम। तो इस जगह पे जो नेटवर्क कनेक्टिविटी है ये काफ़ी फास्ट होने वाला है। और इसके साथ जो है वाईफाई के अंदर अपग्रेड आपको देखने मिल सकता है क्योंकि अभी आपको सिक्स ई देखने मिल रहा है। इस जगह पे एप्पल लाने वाला है सेवन, सेवन के अंदर जो है कनेक्टिविटी के अंदर काफ़ी फास्ट होगा और काफ़ी दूर से भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे और स्पीड भी काफ़ी फास्ट होने वाला है। तो काफ़ी ज़्यादा इस जगह पे अपग्रेड होने वाला है प्रो मॉडल के अंदर। नॉन प्रो मॉडल के अंदर आपको देखने नहीं मिलेगा, ये सिर्फ प्रो मॉडल के अंदर ही देखने मिलेगा। और इसके बाद चिपसेट की बात करें तो भाई चिपसेट के अंदर फाइनली अपग्रेड तो होने वाला है, इसके अंदर कोई भी डाउट नहीं, क्योंकि आईफोन 15 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर A17 Pro चिपसेट है, तो iPhone 16 Pro और प्रो मैक्स के अंदर A18 Pro चिपसेट आपको देखने मिल जाएगा। तो काफ़ी कुछ अपग्रेड हो सकता है iPhone 16 और iPhone 16 Pro और प्रो मैक्स के अंदर, क्योंकि काफ़ी टाइम बाकी है और इसके अंदर काफ़ी और लीक्स उमर्स निकल के आने वाला है। तो ये था iPhone 16 और iPhone 16 Pro का जो लीक्स उमर्स जो इस वीडियो के अंदर मैं कवर किया। तो उम्मीद है इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। अगर इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.